Hello friends, welcome back to your channel Accounts Guru. और ये वीडियो मेरे उन सभी बच्चों के लिए है जिनके दिमाग में सिर्फ एक ही क्वेश्चन चल रहा है और वो है how to stay motivated and be productive. Yes, चाहे वो क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट हो, एट्थ के हो या इलेवन, या वो प्यारे बच्चे जो बोर्ड एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं। सबसे बड़ा फैक्टर इस समय आ रहा है सर अपने आप को मोटिवेट कैसे करें। और अगर ये आपका सबसे अहम क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपको परेशान कर रहा है, तो इनिशियल मिनट्स में ही आप थम्स अप कर दीजिए, क्योंकि आगे मिलने वाला है आपको बहुत बड़ा सॉल्यूशन। बिकॉज मैं मानता हूं कि यहां पर जो सॉल्यूशन है, हम मोटिवेशन के लिए बाहर सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं और वो सॉल्यूशन आपके पास है। करना क्या है, आपने जल्दी से एक पीस ऑफ पेपर निकाल लीजिए, तो दो पार्ट्स में डिवाइड कर दीजिए और ये लिख दीजिए solution for staying motivated and being productive. सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है, टाइम मैनेजमेंट। जब हम बोलते हैं किसी चीज को टाइम मैनेजमेंट, वो मैं आपको बताने वाला हूं और ये मोटिवेट करेगा आने वाले आपके एग्जामिनेशन तक। तो आई होप आपने पेपर ले लिया होगा। पेपर को डिवाइड कर लीजिए दो पार्ट्स में। लेफ्ट साइड पे आप लिखिए my most productive time period, my most productive zone in a day. यानी लेफ्ट साइड पे आप पूरे दिन, जो भी आपका दिन होता है, सुबह आठ बजे शुरू होता है और रात को अगर बारह बजे खत्म होता है, तो ये आपका टाइम जोन है। इस टाइम जोन के अंदर आप ये लिखिए लेफ्ट साइड पे ऐसी कौन से टाइम है जब आप बहुत ज्यादा प्रोडक्टिव होते हैं, यानी जब आपका बहुत ज्यादा पढ़ने का मन करता है, अंदर से इनर मोटिवेशन होती है टारगेट्स को अचीव करने की, क्रिएटिविटी आती है कि कुछ नया करूं, और अपना सेल्फ बिलीफ बहुत लेवल टेन पे होता है। वो टाइम लिखिए। हो सकता है वो टाइम आप सुबह आठ से एक बजे तक लिखना चाहें, हो सकता है कुछ बच्चे चार से छह लिखना चाहें, हो सकता है कुछ बच्चे बोले नहीं सर हमें तो रात आठ या नौ बजे से लेकर रात के दो बजे तक। Whatever is your productive time, write down on the left side. क्या ये क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। अब आ जाइए राइट साइड पर। वो टाइम पीरियड जब आपको लगता है कि आपने वो फिक्स कर रखा है अपने दोस्तों के साथ वीडियो गेम खेलने का, या अपने दोस्तों के साथ मार्केट में चक्कर लगाने का, या फिर अपनी स्पेशल फ्रेंड के साथ फोन पे बात करने का, या फिर जो भी सोशल मीडिया पे सर्फिंग करनी है, वो है आपका नॉन प्रोडक्टिव टाइम। वो डाल दीजिए राइट साइड पर और वो टाइम स्लॉट फिक्स कर दीजिए, यार ये टाइम मेरा इसी चीज के लिए है। बिकॉज देखिए ब्रेन लव्स क्लैरिटी। आप क्यों डीमोटिवेटेड होते हैं, क्यों आपका मन नहीं करता? बिकॉज आपकी जिंदगी में क्लैरिटी मिसिंग है। अगर आपने ये दो टाइम जोन लिख लिए, यानी आपके ब्रेन को सिग्नल गया है कि इस टाइम पे मुझे आउटपुट निकालनी है और इस टाइम पे मुझे रेस्ट लेना है, थोड़ा सा रिलैक्स होना है। तो अब जो लेफ्ट में आपने टाइम डाल लिया, वहां पर आपको डेली क्या करना है, रात को सोने से पहले आप पेन डाउन करेंगे वो सब काम जो अगले दिन आपने इस टाइम जोन में करने हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको अपना मैथ्स का कोई पर्टिकुलर चैप्टर फिनिश करना है, आपको Accounts का कुछ करना है, या फिजिक्स, केमिस्ट्री, व्हाटएवर सब्जेक्ट जो भी आपके पेंडिंग चल रहे हैं, जो भी आपको डर लग रहा है, फियर है, आपको फ्रस्ट्रेशन हो रही है कि कैसे खत्म होगा, एंग्जाइटी हो रही है, उन सबको ब्रेक डाउन कर दो और यहाँ लेफ्ट टाइम पे आपने वो पेन डाउन कर दिए, चार टॉपिक, पाँच टॉपिक, छह टॉपिक, जो भी आप करना चाहते हैं। But set the realistic target, यानी वो टारगेट जो आप अचीव कर पाए उस जोन में। तो आपको ध्यान रखना है क्या, उस पर्टिकुलर टाइम जोन के अंदर अगर कोई भी नॉन प्रोडक्टिव काम आ जाए उसको अवॉइड करना है, उसको डिलीट करना है। यानी वो टाइम पीरियड अगर आपने 6 से 8 या 8 से 12 जो भी टाइम फिक्स कर रखा था, उस टाइम में अगर फ्रेंड का फोन कॉल आता है वो आपको पिक नहीं करना, कुछ भी हो जाए। अगर मैं इस समय वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं आपके लिए तो इस समय मेरे सारे फोन जो भी हैं वो एरोप्लेन मोड में है, यानी कोई डिस्टर्ब नहीं कर सकता। This is my most productive time. It means what, अगर इस टाइम पर मैंने कोई फोन कॉल रिसीव कर लिया, कोई मेल का रिप्लाई कर दिया, या कहीं से कुछ इंफॉर्मेशन आई है मैंने रिस्पॉन्ड कर दिया, ये मेरा जो प्रोडक्टिव टाइम जोन है ये वेस्ट हो जाएगा, मैं डिविएट हो जाऊंगा और जो फ्लो है, जो मोमेंटम चल रहा है वो मोमेंटम ब्रेक हो जाएगा। कितने बच्चे मानते हैं थम्स अप करना ऐसा आपके साथ होता है? जब आप पढ़ना चाह रहे हैं, जब आप अपनी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना चाह रहे हैं, तभी ही अनवांटेड डिस्ट्रैक्शन आ जाती है और आपको परेशान करती है और आपका जो फ्लो बना होता है उस फ्लो को ब्रेक कर देती है। अगर आप मानते हैं तो थम्स अप कीजिए, मुझे पता लग जाएगा ये सब मान रहे हैं। और हो सकता है वो डिस्ट्रैक्शन भी आपके वो फ्रेंड्स हो जो खुद तो चार-चार घंटे पढ़ लिए, बट उनको पता है आप इस टाइम पढ़ते हैं तो इस टाइम पे उन्होंने आपको फोन किया या डिस्टर्ब करने के लिए आपसे मिलने आ गए। तो ये अब डेली बेसिस पे डिसाइड आपने करना है कि मेरा ये प्रोडक्टिव जोन है, इसमें मुझे लेवल 10 की परफॉर्मेंस करनी है। और जब आप वो अचीव कर लेंगे रात को सोते हुए, you will feel motivated कि यस आज मैंने वो अचीव कर लिया जो मैं चाहता था। तो फॉर्मूला नंबर 1 कि लेफ्ट जो आपका मोस्ट प्रोडक्टिव टाइम जोन है उसमें कोई भी नॉन प्रोडक्टिव काम आप नहीं करेंगे। क्या ये क्लियर है? क्या ये प्रॉमिस है आपका आपसे? पेरेंट्स के साथ नहीं, मुझे नहीं, आपको खुद प्रॉमिस करना है। और नीचे चैट बॉक्स में लिख सकते हैं अगर आप कमिटमेंट दर्ज कराना चाहें कि सर प्रॉमिस कर रहे हैं कि ये मेरा टाइम जोन है और मैं डेलिबरेटली कोशिश करूंगा या कोशिश करूंगी कि इस प्रोडक्टिव टाइम जोन में कोई भी नॉन प्रोडक्टिव काम ना करूं। चलिए सेकंड चीज, अब आते हैं नॉन प्रोडक्टिव। इस नॉन प्रोडक्टिव जोन के अंदर आपके पास भरपूर टाइम है कि आप दूसरों को डिस्टर्ब करें, ऐसा नहीं, आप खुद को एंजॉय करें, रिलैक्स करें, मेडिटेट करें, वॉक करें। अगर टेरेस है टेरेस पे जाएं, विंडो है तो विंडो पे खड़े होकर पांच सात मिनट अपने आप से बात करें। बिकॉज इस पूरे दिन के अंदर हमारे ब्रेन में इतना केमिकल लोचा चल रहा होता है कि हम अपने आप से बात करने के लिए वंचित रह जाते हैं, डिप्राइव रह जाते हैं। तो दिन के अंदर जो भी आपको नॉन प्रोडक्टिव जोन मिल रहा है, इसका बेस्ट यूटिलाइजेशन कैसे करना है, इसके अंदर कोई ऐसी चीज नहीं करनी जो आपको पैनिक या एंग्जाइटी दे। इसमें रिलैक्सेशन मोड में जाना है। आप आराम से लेटिए, टीवी देखिए, आपने कोई अपना फेमस कार्टून देखना है, कोई भी वीडियो गेम खेलना है या मेडिटेट कीजिए। ये आपका अपना टाइम है और यहाँ की रिलैक्सेशन, यहाँ का जो कंफर्ट आपको मिलेगा वो दोबारा से प्रोडक्टिव जोन में जाने के लिए आपको हेल्प करेगा, मोटिवेट करेगा कि आप और बेहतर पढ़ें। और ये प्रोडक्टिव जोन और नॉन प्रोडक्टिव जोन अलग-अलग फेजेस में भी हो सकते हैं। नॉर्मली मेरी सजेशन ये है कि आपका प्रोडक्टिव जोन 40 से 60 मिनट का एक होना चाहिए और उस 40 से 60 मिनट के अंदर आपको एक टास्क असाइन करना है। और ऐसे अगर आप चार या पांच प्रोडक्टिव जोन निकाल लेते हैं तो आपका ड्रीम सक्सेस गारंटेड है। तो ये आपने पहली एक्सरसाइज आज करनी है। दो जोन डिवाइड करने हैं, प्रोडक्टिव जोन और नॉन प्रोडक्टिव जोन, बट कोशिश करना है कि प्रोडक्टिव जोन के अंदर नॉन प्रोडक्टिव काम ना करें। और जो नॉन प्रोडक्टिव जोन है उसको स्पेसिफाई कर दें कि जो भी करना है मैं इसी टाइम पे करूंगा। अगर फ्रेंड से मिलना है उसको टाइम बता दीजिए, इस टाइम पे मैं अवेलेबल हूं, इस टाइम पे आप मुझे फ़ोन कॉल कर सकते हैं, इसके अलावा मैं अवेलेबल नहीं हूं। This is my planning, this is what I follow and यही है रीज़न आपको हैप्पी रहने का, आपको फन, आपको एक्साइटमेंट रहती है, क्रिएटिविटी रहती है, because you have planned everything. कोई भी ग्रेट आइडिया हो वो तभी आएगा जब आपको क्लैरिटी ऑफ थॉट्स हो, क्योंकि मैं हमेशा बिलीव करता हूं थॉट से आपकी फीलिंग आती है, फीलिंग से आप चॉइसेस करते हैं, चॉइसेस से आपका बिहेवियर चेंज होता है, बिहेवियर से आपकी आइडेंटिटी चेंज होती है। तो प्लीज जैसा आप सोचेंगे वैसा आपकी जिंदगी में होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये छोटा सा वीडियो सिर्फ इसलिए है क्योंकि अभी आपको अगले दो महीने बहुत पढ़ना है और मोटिवेटेड फील करना है। और डिटेल में बताऊंगा किस तरह की मोटिवेशन होती है नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिएगा अगले वीडियो के लिए भी। आज के लिए सिर्फ इतना है, आपको ये क्लैरिटी चाहिए रात को सोने से पहले कि कल कौन-कौन से काम हैं जो मैं अपने प्रोडक्टिव जोन में करूंगा और कौन-कौन से काम हैं जो मैं अपने नॉन प्रोडक्टिव में करूंगा। आपस में इसको मिक्स नहीं करूंगा, मर्ज नहीं करूंगा, क्योंकि वही कारण है हमारी सारी प्रॉब्लम्स का। सो आई होप ये सॉल्यूशन मिल चुका है। Divide your day into two zone, productive and non productive. Thank you. If you like the effort, if you like the video, do like, subscribe. और अगला वीडियो रहेगा हमारा टाइप्स ऑफ मोटिवेशन पे, किस तरह की मोटिवेशन आपको चाहिए। Thank you all, love you all, bye bye, take care. और जाते थे यस यो बढ़िया किया, वंडरफुल।